अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में मैं ये बहुत ही प्यारे प्यारे से आपको सॉक्स बनाना बताऊंगी, वो भी पुराने फैब्रिक से विद इन ट्वेंटी मिनट में आप बना करके रेडी कर लेंगे। तो उसको बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर अपने पैर की नाप लेंगे। मेरे पैर की लंबाई है साढ़े नौ इंच और अब चौड़ाई की नाप लेंगे तो जो सबसे मोटा हिस्सा है आपको वहाँ पर चौड़ाई की नाप लेनी है, तो वो है नौ इंच। तो साढ़े नौ इंच में हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा किया है तो बराबर हुआ है वो इलेवन इंच और नाइन इंच में हमने एक इंच और एक्स्ट्रा किया है जो है साढ़े जो है दस इंच। तो इस तरीके से इसको फोल्ड करना है, जो लंबा वाला पार्ट है उसको आपको फोल्ड कर लेना है। अब इसमें हम बीच में निशान लगाएंगे तो ग्यारह इंच का आधा होता है फाइव पॉइंट फाइव इंच और नीचे की तरफ हम वन पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से इसमें हम एक बॉक्स बना करके रेडी कर लेंगे और बीच में जैसे हम शोल्डर कट करते हैं इस तरीके से कर्व करते हुए हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे और फिर उसे हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर इसको हम खोल लेते हैं। अब इसकी हम लाइनिंग के लिए यहाँ पर मेरे पास ये लोअर था तो मैंने उसका पीस ले लिया है, तो इसी शेप पे हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कट करके रेडी कर लिया है। अब इसकी जो राइट साइड है वो अंदर की तरफ रखेंगे और रॉन्ग साइड दोनों ऊपर की तरफ रखेंगे और बहुत ही पतली सिलाई लगा करके इसको हम रेडी कर लेंगे क्योंकि इसको हम पलट लेंगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है और जो इसका कर्व वाला एरिया था वहाँ पर हमने छोटे-छोटे से कट लगा लिए हैं ताकि वो ईज़िली बहुत अच्छी तरीके से ये बाहर की तरफ आ सके। तो ये हमारा पीस रेडी हो गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर हम ले लेंगे बहुत ही पतली वाली इलास्टिक। अगर आपके पास इससे थोड़ी चौड़ी है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब जितनी आपकी इलास्टिक की विड्थ है उससे थोड़ा सा मार्जिन देते हुए आपको यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है क्योंकि इसमें हमें इलास्टिक को इंसर्ट करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने सिलाई लगा करके तैयार कर ली है दोनों पीसों में। अब जो इलास्टिक की नाप लेनी है वो आपको जितना स्ट्रेट हिस्सा है आपको उतनी इलास्टिक की नाप ले लेनी है और जहाँ से कर्व होना स्टार्ट हुआ है आपको वहाँ तक नहीं करना है, सिर्फ जहाँ तक स्ट्रेट लाइन है वहीं तक आपको करना है। अब इसमें हम ये अपनी इलास्टिक जो हमारी है उसको हम इसमें इंसर्ट कर लेंगे और दोनों साइडों पर हम इसे लॉक कर लेंगे ताकि ये निकले नहीं। तो इस तरीके से करने के बाद हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। तो ये मैंने दोनों पीस बना करके रेडी कर लिए हैं कुछ इस तरीके से और यहाँ पर आप चाहे तो इसकी चड्डी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये वाला आपको दोनों जो पीस है इस तरीके से मिलाकर यहाँ पर हम आधा इंच की सिलाई लगाएंगे और फिर जो एड़ी वाला जो हमारा हिस्सा था उस पर हम ऐसे ये हील्स ड्रॉ करेंगे अपनी। और जितना आपको लग रहा है कि हम आपके पैर के हिसाब से ये फिटिंग में आएगा आपको उतना शेप देना है। तो इसे देने के बाद मैंने दोनों साइडों में सिलाई लगा करके इसे रेडी कर लिया है। अब इसे बीच से हम पूरा खोल करके इस तरीके से रख देंगे जैसा आपको वीडियो में शो हो रहा है। और जो बीच की सिलाई है उसको हम बीच से इस तरीके से अच्छे से खोल लेंगे और फिर अपने पैर को ऊपर रख करके इसे हम ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से थोड़ा सा मार्जिन देते हुए। तो आप चाहे तो यहाँ बिना अंगूठे का भी बना सकते हैं, बट मुझे अंगूठे वाला बनाना है तो इस तरीके से आपको थंब भी ड्रॉ करना है।
और देन इस पर आपको सिलाई लगा करके इसको कट कर लेना है। तो एक बार आप निशान लगाने के बाद फिर से आप नाप लें कि आपका निशान सही है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने बहुत अच्छी तरीके से दो तीन सिलाई से पक्का कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा मार्जिन देते हुए हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे और फिर ये हमारे बूट बन करके रेडी हो गए हैं। तो ये देखें ट्वेंटी मिनट्स में विद इन हमने बना करके रेडी कर लिया है और वो आपको मैं तीन मिनट में बनाकर बता रही हूँ। तो ये आपको कैसे लगे आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपके सपोर्ट की वजह से ही हम वीडियो बना पाते हैं। अगर आप अपना सपोर्ट नहीं देंगे तो फिर हम वीडियो कैसे बनाएंगे और उसी से हमें मोटिवेशन मिलती है। Thanks for watching.